आज मैं जा रही हूँ एक बर्थडे पार्टी पे और वो बर्थडे किसका है? वो बर्थडे है मेरे सन इन लॉ का, विवेक शर्मा का। तो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं उसका बर्थडे, गिफ्ट रेडी हैं, उसकी चॉइस के कुछ खूबसूरत कपड़े। <laughs> तो वो मैंने गिफ्ट रेडी कर लिया है, कार्ड रेडी कर लिया, कार्ड पे हम सबने मैसेज लिख दिया पूरी फैमिली ने, और ये मैं सब रेडी है और जा रही हूँ अब उनके घर। और उनका घर कहाँ पे है? नेक्स्ट डोर, ज़्यादा दूर नहीं जाना। तो मैं जा रही हूँ उनको सरप्राइज़ देने, उनको नहीं पता कि मैं अभी आ रही हूँ उनके घर।
हैप्पी बर्थडे कर दे दादा को।
तो ये मैं पहुँच गई।
हैप्पी बर्थडे टू you जल्दी आ जा।
ये देखो छोटा पहले से ही बलून के साथ खेल रहा है, मस्ती में है, पूरी मस्ती में है वो।
ये किसका है? Day to you happy birthday dear dada I am here with happy birthday
Okay, you you've had a shower, you've woken up, I'm feeding a baby.
happy birthday dear me happy
Give me coffee. Coffee!
Dada को happy birthday.
Thank you.
Oh, God bless you.
Thank you.
Oh, come, Dada.
Oh, coffee.
Oh, look.
This looks this doesn't this is not coffee.
<laughs>
That's not, uh,
Oh, that's the car.
And dad was waiting for the coffee. He is a coffee lover. उसको होता है कि मुझे कपड़े मत गिफ्ट करो, मुझे कॉफ़ी दे दो। <laughs> बड़े बड़े जार ऑर्डर करता है कॉफ़ी के। कॉफ़ी उसकी फेवरेट है, सुबह हो शाम हो उसको कॉफ़ी पीनी है, specially in the morning, evening में तो नहीं पीता। और ये हैप्पी बर्थडे का बच्चों ने मिलके बहुत अच्छा डेकोरेट करा। और he is a samosa lover, उसको समोसे भी इतने पसंद हैं विवेक को कि मैंने स्पेशली उनको ऑर्डर करवा के किसी को कह के समोसे बनवाए, गोलगप्पे लेकर आए और खूब सारा क्रीम के साथ फ्रूट सैलेड रखा और बहुत सारे पकौड़े बनवाए, केक बनवाया और क्या क्या था वहाँ पे, बहुत मज़ा आया देख के। और स्पेशली मैंने आज जो रोल अदा करना है वहाँ पे वो है गोलगप्पे वाला भाई। तो मैं बनी थी गोलगप्पे वाला भाई और मैं घर से बनाकर लाई थी गोलगप्पे का पानी भी। और यहाँ पर आके मैंने सबको उसी वक्त गोलगप्पे खिलाए और बहुत सारी चाट पापड़ी भी थी।
वो भी बहुत खट्टी मीठी, मज़ा आया खा के। खूब सारी चटनी डाली उस पर दही डाला और बहुत ही मज़े से सबने खाया। और क्योंकि उनके स्पेशली फ्रेंड भी आ रहे थे तो जो कि उनके बहुत ही बहुत बेस्ट फ्रेंड है और इन सबको ये देखो मैं गोलगप्पा ट्राई करवा रही हूँ। और ये है रूहीना की बेस्ट फ्रेंड सिम के हस्बैंड। और अब इनकी बारी है। सिम ने तो खा लिए गोलगप्पे <laughs> तो अब इनकी बारी, अब ये भी ट्राई करेंगे राज के कैसे हैं गोलगप्पे। तो मैं स्पेशली उनसे पूछ रही थी कि बताएँ। And he really liked it he said it's yummy obviously golgappe तो सबको बहुत अच्छे लगते हैं। और देखो सारा पानी भी ख़त्म हो गया। <laughs> हम सबने खूब गोलगप्पे खाए। और गोलगप्पे खाने के बाद, कुछ स्नैक्स खाने के बाद सब लोग थोड़ी देर बाहर धूप में बैठ गए। मौसम अच्छा था। और बच्चे अपना खेल रहे थे, बच्चों के टॉयज़ बाहर लगा के रखे हुए थे अपनी अपनी मस्ती में, क्योंकि बच्चों के लिए रेत जो होती है ना, सैंड, वो भी हमें ख़रीदनी पड़ती है। तो ये बच्चों के लिए खूब सारी सैंड एक काफ़ी बड़ी सैक थी, उसमें पानी डाल के तो बच्चे इस तरह से खेलते हैं, क्योंकि यहाँ मिट्टी वैसे तो मिलती नहीं कहीं तो मिट्टी बाय करनी पड़ती है। और ये है रूहीना की फ्रेंड का, सिम का बेटा, जो कि वो भी अभी दो साल का हुआ है, कुछ दिन पहले ही। और ये है विवेक एंड राज इंजॉय कर रहे हैं बाहर बैठ के, अपनी अपनी बियर पी रहे हैं, एक एक बियर ली है इन्होंने <laughs> इंजॉय कर रहे हैं। और बच्चे ये देखो, थोड़ा सा आज अच्छा मौसम था, यहाँ तो थोड़ी सी भी धूप निकल आए तो बच्चों को मस्ती चाहिए। तो ये खूब पानी में बैठ के विक्रांत और मेरा छोटा आहान, ये दोनों मेरे अरहान एंड सॉरी विक्रांत दोनों पानी में खूब इंजॉय कर रहे हैं। और ये दोनों फ्रेंड्स बैठी यूनिवर्सिटी की बातें याद कर रही हैं। They are friends since the university days. तो मैं इनको मजाक कर रही थी, मैं इनकी इंटरव्यू ले रही थी। सो गर्ल्स हाउस लाइफ? तो हंसने लग गई। तो कहती ये aunty you know. I said yes, gone are the days. अब आप बच्चे देखो और बच्चों को बड़ा करो और अपने अच्छे खट्टे मीठे दिन याद करो। और ये हमने अभी दोबारा से स्टॉल फिर लगाई है, क्योंकि स्टॉल लगाने से पहले क्या हुआ, कुछ लोग रह गए थे अभी गोलगप्पे खाने में <laughs> तो दोबारा से लगानी पड़ी। और ये सिम केक बनाकर लाई थी, रूहीना की फ्रेंड सिम, जो कि आई थी दूसरे पार्ट ऑफ लंदन से। और ये हमारे विवेक जी केक काट रहे हैं और हम सब ने बहुत इंजॉय करा, बहुत मज़ा करा। और इधर साइड पे मेरे हस्बैंड भी खड़े हैं येलो शर्ट वाले। He doesn't want to come to the media, उनको नहीं अच्छा लगता कि उनको कैप्चर किया जाए मीडिया में। तो चलो, thank you everyone, I hope you would enjoy my this video. इसी तरह बनाते रहेंगे, मिलते रहेंगे। Thank you for watching, bye bye, फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में।